Hello everyone, welcome back to Learnolet. तो मेरिट लिस्ट जो bsc nursing के लिए डिक्लेयर की जाने वाली थी 16 अगस्त को, वो अब पोस्टपोन हो चुकी है। अब कब जो है वो आपकी मेरिट लिस्ट डिक्लेयर की जाएगी और उसके बाद CAP Round की प्रोसेस कैसे रहेगी वो हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है आप सभी स्टूडेंट्स के लिए, तो जल्दी से वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करो ताकि ऐसा ही क्वालिटी कंटेंट आपको हमेशा मिलता रहे। सो आपको पता ही होगा कि 16 अगस्त को जो है वो आपकी मेरिट लिस्ट डिक्लेयर होने वाली थी bsc nursing की, A N M and G N M की भी होने वाली थी और वो A N M and G N M की डिक्लेयर हो चुकी है, बट bsc nursing की जो मेरिट लिस्ट है वो अब पोस्टपोन हो चुकी है। ठीक है, मैंने आपको कल बताया था कि बाई चांस कल मेरिट लिस्ट डिक्लेयर नहीं होती, मतलब 16 अगस्त को, तो वो पोस्टपोन की जाएगी। और कितने दिन के लिए मैंने ये भी बताया था कि 4-5 दिनों के बाद ही जो है वो आपकी मेरिट लिस्ट आएगी। क्यों? क्योंकि 16 के बाद सैटरडे संडे को आपका हॉलीडे है, उसके बाद भी आपका जो है वो मंडे को भी हॉलीडे आता है। सो कंटिन्यूस हॉलीडे होने की वजह से जो है वो आपका पोस्टपोन हो चुका है और रजिस्ट्रेशन के लिए भी आपको थोड़ा टाइम एक्सटेंड करके दिया है, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हो। ये ऑफिशियल नोटिस है, notice number 12 for BSc nursing. BSc nursing के लिए जो डेट्स है वो अगेन एक्सटेंड हो चुके हैं रजिस्ट्रेशन के। ये 16 अगस्त का नोटिस आप यहाँ पर देख सकते हो। सो, उसके अकॉर्डिंग अब जो आपकी मेरिट लिस्ट है, ठीक है, ये आपका डिस्प्ले ऑफ कैप मैट्रिक्स है, सीट मैट्रिक्स है। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो पब्लिकेशन ऑफ मेरिट लिस्ट। अब आपकी जो मेरिट लिस्ट है गाइज वो आपकी आएगी 21 अगस्त को, ठीक है, यहाँ पर दिया है देखो 21 अगस्त को जो है वो आपकी मेरिट लिस्ट आने वाली है। कौन से वेबसाइट के ऊपर जाके चेक करना है उसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो आपके लिए अपलोड किया है। ओके, एंड टाइमिंग नहीं दिया है, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हो, टाइमिंग गिवन नहीं है। सो टाइमिंग का देखो गाइज, शाम 6-7 बजे के बाद ही जो है वो मेरिट लिस्ट को यूजुअली डिक्लेयर किया जाता है, अगर आप इंजीनियरिंग एंड फार्मेसी का देखोगे तो। ओके, सो उसके बाद आपका CAP Round 1 के लिए मैट्रिक्स जो है, सीट मैट्रिक्स, वो रिलीज़ किया जाएगा। सीट मैट्रिक्स में क्या होता है, कौन से कॉलेज में कौन से कैटेगरी के लिए कितने सीट्स अवेलेबल है वो उसमें दिया होता है। CAP Round के लिए जब आप प्रेफरेंस फिलिंग स्टार्ट करोगे, कॉलेजेस का नेम डालने का प्रोसेस हम जिसको बोलते हैं CAP Round का, तो उस टाइम पर आपको ये पता होना ज़रूरी है कि कौन से कॉलेज में कितने सीट्स अवेलेबल है कौन से कैटेगरी के लिए, तो वो पहले आपको डिस्प्ले किया जाता है, उसके बाद CAP Round स्टार्ट होता है। ठीक है, अब आपको करना कुछ नहीं है, मैं आपके लिए वीडियो अपलोड कर दूंगा CAP राउंड्स के लिए कॉलेज की लिस्ट बनानी है, उसके बाद आ, कौन से ऐसे कॉलेजेस है जिसको हॉस्पिटल अटैच है। 2-3 दिन में जो है वो आपको डेली वीडियोस मिलेंगे। आज शाम को भी मैं आपके लिए वीडियो अपलोड कर दूंगा, कल भी वीडियो आएंगे, परसों भी आएंगे, कंटिन्यू वीडियो जो है वो आपको मिलने वाला है। तो सिंपल आपको करना क्या है, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करो ताकि जब मैं वीडियो अपलोड करूँ उसका जो नोटिफिकेशन है वो आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। ठीक है गाइस, सो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को बनाए चैनल को सब्सक्राइब करो, शेयर करो। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।